हेलो एवरीवन, आज Annu Desi Tadka में बना है मसाले वाला baingan, जो कि कलौंजी baingan से बहुत ही टेस्टी लगता है ये baingan. Annu Desi Tadka में आपका स्वागत है। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 500 ग्राम baingan, जो कि बिल्कुल छोटे साइज़ के लिए हैं और ये बहुत ही फ्रेश baingan लिया है। और इस एक ही साइज़ के सारे baingan मैंने लिए हैं। जब कलौंजी बनाते हैं तो इसी तरीके का baingan लिया जाता है। तो इस baingan को मैं चारों तरफ से कट लगा लूँगी और कट लगाने के साथ साथ मैं इसको ऐसे चारों तरफ से देखूँगी कि कहीं इसमें कोई कीड़ा तो नहीं है, क्योंकि ऐसे baingan में कीड़ा होता है तो बहुत ध्यान से कटिंग किया जाता है। तो यहाँ तो अभी फ्रेश baingan है, अभी ऐसा कुछ दिखा नहीं है, लेकिन कहीं कोई baingan में अगर छोटा सा भी छेद दिखे तो उसको तुरंत आप हटा दीजिएगा, कटिंग मत करिएगा, क्योंकि उसके अंदर तक में कीड़ा होता है। तो ये देखिए बिल्कुल साफ़ baingan है। तो मैं सारे baingan को ऐसे ही कटिंग कर लूँगी। तो यहाँ देखिए मैंने कटिंग कर लिया है, पर एक baingan देखिए ऐसा निकल गया जिसमें कीड़ा था, तो मैंने उसको हटा दिया है। और अब इसके साथ मैंने लिया है यहाँ पे कुछ ये अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर। तो यहाँ मैंने तीन टमाटर ले लिया है जिसको ऐसे कटिंग कर लिया है बीच में से, और लिया है दो मैंने प्याज लिया है बड़े साइज़ का, उसको भी मैंने ऐसे कटिंग करके इसमें जार में मैंने डाल दिया है। और दो हरी मिर्च ली है तो उसको भी मैं यहाँ जार में डाल दूँगी। ये अदरक का टुकड़ा लिया है, बीच में से कटिंग कर दिया है। अब लहसुन की आठ से दस कलियाँ हैं तो उसको भी मैं इस जार में डाल दूँगी और फाइन पेस्ट बना लूँगी। तो यहाँ पे देखिए हमारा फाइन पेस्ट तैयार हो गया है। अब यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है। दो चम्मच मैंने Mustard Oil लिया है, तो Mustard Oil में ही मैं मसाला baingan बनाऊंगी। तो तेल गरम हो गया है। यहाँ मैंने वन पिंच हींग डाल दिया है और ये आधा चम्मच जीरा और एक छोटा दा, दालचीनी का टुकड़ा। तो इसको हमने रोस्ट कर लिया है। अब ये डालेंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पे तड़के के लिए एक प्याज ऐसे कटिंग कर लिया था, तो इसको हम चला लेंगे और लाइट ब्राउन होने देंगे। फिर उसके बाद हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने देगी मिर्च ले लिया है कलर के लिए एक चम्मच, और ये कस्तूरी हल्दी पाउडर ले लिया है वन फोर्थ। तो इसको हम इसी समय पे डाल के लाल कर लेंगे, जिससे कि मसाले में बहुत अच्छा सा कलर आए। और एक चम्मच हमारा धनिया पाउडर है, और ये मैंने वन फोर्थ लिया है रेड चिली पाउडर तीखा वाला। ये मैगी मसाला ले लिया है वन पूरा एक पाउच, तो मैं पूरा पाउच इसमें डाल दूंगी। मैगी मसाले का बहुत बढ़िया फ्लेवर होता है, तो उसको मैं इसी समय पे लाल कर लूँगी। तो मसाले भूज गए हैं। अब जो मैंने प्यूरी बनाई थी टमाटो की, अब मैं उसको इसमें डाल दूँगी। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्यूरी बनाया है मैंने। तो इसी से बनाएंगे हम मसाला baingan, जिससे कि मसाला बहुत ज़्यादा होगा तो baingan में भरेगा। और हम इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। baingan को हम इसी मसाले में गलाएंगे भी और बहुत बढ़िया से पकाएंगे भी, जिससे कि जो मसाला है वो पूरा baingan में जम जाएगा। तो यहाँ देखिए नमक डाल दिया है। नमक स्वाद के अनुसार आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं। तो इसको भी मैं चला लूँगी और अच्छे से इसको भूनना है। तो यहाँ देखिए धनिया पत्ती डाल दिया है मैंने। इसी के साथ डालूँगी कस्तूरी मेथी। तो एक चम्मच मैंने कस्तूरी मेथी लिया है, उसको भी मैंने इसमें मिला दिया है। अब इसको चलाते हुए ऐसे भूज लेना है, थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाएगा ग्रेवी। तो देखिए यहाँ पे ग्रेवी कितनी गाढ़ी हो गई है, तेल छूटने लगा है। अब यहाँ पे डालूँगी मैं baingan. इसी समय पे हम baingan डालेंगे क्योंकि सत्तर परसेंट ग्रेवी तैयार हो गई है, तीस परसेंट तैयार रहने में ग्रेवी हम इसी के समय पे हम यहाँ baingan को डाल देंगे। तो यहाँ मैंने सारे baingan डाल दिए हैं। baingan को डाल के मैं ऐसे चला करके इसी में baingan को गलाना भी है और मसाले को तेल छूटने तक पकाना भी है। तो यहाँ पे मैंने चला दिया है। अब मैं इसको पाँच से सात मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकने दूँगी, जिससे कि baingan गल जाए और मसाला भी बहुत अच्छे से तेल छोड़ने लगे। तो यहाँ baingan देखिए बढ़िया से गल भी गया है और तेल भी देखिए कैसे छूट रहा है मसाले में। तो इसको चलाते हुए और पका लेना है कि जो थोड़ा बहुत कच्चा baingan दिख रहा है वो भी अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए पाँच से सात मिनट की रेसिपी है और झटपट बनने वाली रेसिपी है। जब सब्ज़ी खाने का मन ना करे तो इसी तरीके से आप मसाला baingan बनाइए और रोटी पराठा थोड़ा सा ग्रेवी लगा के चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो ये देखिए baingan कितना बढ़िया से मसाला इसके अंदर चला गया है। और देखिए भरने का झंझट नहीं है, तलने का झंझट नहीं है, बस मसाला भूजो, baingan डालो, bharwa baingan तैयार। तो ये देखिए baingan गल भी गया है। तो अब इसको मैं और थोड़ा सा पका लूँगी दो तीन मिनट, जिससे कि जो थोड़ा बहुत मसाला पानी है वो सूख जाए और पूरा मसाला इन baingan में रम जाए। तो यहाँ देखिए मसाला एकदम सूख गया है, baingan masala एकदम तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। इसको अब हम एक प्लेट में डाल लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने प्लेट ले ली है। अब इसमें मैं इस baingan को डालूँगी और प्लेट लगा के आपको दिखाऊंगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ देखिए मसाला baingan की प्लेट एकदम तैयार है, आप देख सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया से भर के मसाला इसमें रम गया है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइएगा, पूरी पराठा जिससे मन करे उससे एंजॉय करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।